Good morning students. Students, अगर FIR Lodged होती है under IPC but anticipatory bail अगर प्ली फाइल करते हो after enforcement of new criminal laws तो क्या होगा? इसी बात का जवाब देते हुए दिल्ली हाई कोर्ट ने रिसेंटली एक ऑर्डर जारी किया है, एक अपना ऑब्जर्वेशन दिया है। ये ऑब्जर्वेशन दिया है Prince versus state of government of N city of Delhi and others के केस में 2024 दिल्ली हाई कोर्ट का ये केस है। इसमें कोर्ट ने कहा, कहा क्या ये ऑब्जर्व किया है कोर्ट ने कि जो प्रोसीजर है with respect to anticipatory bail pleas filed in relation to FIRs lodged prior to enforcement of new criminal laws should be governed by the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 if the date of filing such application is on or after July 1 2024। कि अगर कोई भी केस रजिस्टर हुआ है 2023 के इस एक्ट के आने से पहले, 1 जुलाई 2024 से पहले, और उस पर आप एंटिसिपेटरी बेल की एप्लीकेशन लगा रहे हो 1 जुलाई के बाद, तो 1 जुलाई के बाद जो प्रोसीजर लॉ होगा वो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 होगा। ये यहाँ पर क्लेरिफाई कर दिया है दिल्ली हाई कोर्ट ने। हालांकि पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने भी इस प्रकार का जजमेंट दिया था। अब जो फाइनल जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट का आएगा वो मायने रखता है कि वो क्या डिसाइड करती है। फिर कोर्ट ने ये डिस्कस किया कि सेक्शन 531 क्लोज 2 का सब क्लोज ए भारतीय न्यायिक, अ, नागरिक सुरक्षा संहिता ये बताता है कि जो भी प्रोसीडिंग है अगर वो की जा रही है कोर्ट के समक्ष और जो केसेस थे जो सीआरपीसी वहाँ पर फॉलो हो रही है तो वो सिर्फ उन्हीं केसेस में होगी जहाँ पर अभी तक उनका ट्रायल या उनकी कोई एप्लीकेशन की सुनवाई पेंडिंग है जो 1 जुलाई 2024 से पहले फाइल की गई थी। तो सिंपल सा फंडा है कि अगर कोई प्रोसीजर लॉ की बात करें 1 जुलाई के बाद, चाहे FIR पहले रजिस्टर हुई हो, लेकिन अगर 1 जुलाई के बाद आप कोई भी प्रोसीजरल एस्पेक्ट लेके आओगे कोर्ट में तो उस पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता अप्लाई होगा। और अगर 1 जुलाई से पहले की कोई एप्लीकेशन है और वो उस टाइम पेंडिंग थी तो उस पर सीआरपीसी अप्लाई होगा। तो उम्मीद करती हूँ ये आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching and have a nice day.